हे गाइस welcome और welcome back to our channel traditional Kavya. So कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। सो यहाँ पे मैंने एक पर्पल कलर की साड़ी ली है, ठीक है। ये ना क्रश प्लेटेड साड़ी है, ठीक है। ये ना अभी ना काफ़ी ट्रेंड में चली थी और इसको मैं ना ड्रैप करके बताने वाली हूँ को इन साड़ियों को किस तरीके से ड्रैप करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अपने आगे से कमर के हिस्से में इस तरीके से टक करना है जैसे हम नॉर्मल साड़ी को करते हैं। बट इस बात का ध्यान रखना है कि इस साड़ी को ना हमें खींच कर नहीं बांधना है, क्योंकि अगर हम इस साड़ी को ना थोड़ा टाइट करके बांधेंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा फैल जाएगी, ठीक है। क्योंकि ना इसमें क्रश है, प्लीटेड पड़ी हुई है और इसलिए ना इसको ना फैला के नहीं बांधना है, मतलब कि खींच के नहीं बांधना है हमें, ठीक है। अभी हम बनाएंगे प्लेट, ठीक है। प्लेट बनाते हुए भी हमें इस बात का ही ध्यान रखना है कि हमें थोड़ा सा टाइट करके इसको नहीं बांधना है। अभी हम पल्लू का मेज़रमेंट कर लेंगे कि हमें कितना पल्ला चाहिए और यहाँ पे इस तरीके से आप करके पल्ले को इकट्ठा कीजिए, ठीक है, एंड से, और इस तरीके से मेज़रमेंट कर लीजिए कि आपको कितना पल्ला चाहिए। सो आप देख सकते हैं मैंने मेज़रमेंट किया है जितना मुझे चाहिए नी लेंथ तक। और अभी हम यहाँ पे बनाएंगे फ्रंट प्लेट, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे मैं कितना मतलब रफली साड़ी को इस तरीके से कर रही हूँ, क्योंकि ना एकदम से अगर हम खींच के बांधेंगे ना साड़ी को तो वो बहुत ज़्यादा ऑड लगेगा, क्योंकि साड़ी सिकुड़ जाएगी इसलिए। अभी हम बनाएंगे प्लेट। प्लेट बनाने के लिए इस बात का हमें ध्यान रखना होगा। देखो हम जब हम प्लेट बनाते हैं तो मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि थोड़ा कपड़ा इतना हमेशा छोड़ दीजिए, उसके बाद प्लेट बनाना शुरू कीजिए। अब देखिए हम ना साड़ी को एकदम से इस तरीके से प्लेट बनानी है कि साड़ी का फैब्रिक खिंचे ना। अगर साड़ी का फैब्रिक खिंच जाएगा यहाँ से तो प्लेट छोटी-छोटी हो जाएंगी, क्योंकि क्रश वाला कपड़ा है इसलिए प्लेटेड पड़ी हुई है इसमें, इसलिए इसको हमें खींच के नहीं बांधना है। इसको ना एकदम से रफली इस तरीके से प्लेट बना लेनी है, तब जाके ये साड़ी कहीं परफेक्ट बन पाएगी। अगर हम खींच के बनाएंगे तो प्लेट छोटी-छोटी हो जाएंगी और अच्छा नहीं लगेगा देखने में भी। और क्योंकि थोड़ा इसका कपड़ा वैसा होता है, मतलब फूला फूला होता है, तो थोड़ा मोटा मोटा सा भी नहीं लगेगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने प्लेट बना ली है, आप देख रहे होंगे प्लेट एकदम से अपने आप ही बन गई हैं, सीक्वेंस में सारी प्लेट आ गई हैं, कोई भी प्लेट बनाने की बाद में ज़रूरत नहीं पड़ी है। अभी हमें क्या करना है, अभी हम प्लेट को इस तरीके से सेट कर लेंगे जहाँ से हमें टकिंग करनी है, ठीक है।
और कमर फिटिंग के लिए इस तरीके से हम करेंगे। तो आप देख सकते हैं जहाँ से मुझे टकिंग करनी है मैं वहाँ से इस तरीके से प्लेट को पकड़ ले रही हूँ और ऊपर वाली प्लेट को इस तरीके से छोड़ देंगे हम। एंड साइड से कमर फिटिंग भी करेंगे, थोड़ा सा ही खींचेंगे, ज़्यादा नहीं खींचेंगे। तो इस तरीके से करके हमें इसको टक कर लेना है पेटीकोट के अंदर। एंड यहाँ पे हम लगा लेंगे एक सेफ्टी पिन, ठीक है। सेफ्टी पिन से हम इसको सिक्योर कर लेंगे ताकि इधर उधर ना जाए, ठीक है। सेफ्टी पिन से सिक्योर करने से क्या होता है ना, हम कुछ भी करें तो प्लेटेड इधर उधर नहीं जाती है, फैलती नहीं है बिल्कुल भी। तो यहाँ पे मैंने सेफ्टी पिन लगा ली है और आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा लुक आया है प्लेट का, ठीक है। प्लेट एकदम से परफेक्ट बनी है और कमर फिटिंग भी अच्छी सी हो गई है। कमर फिटिंग में साइड में भी एक दो प्लेट बन गई हैं। अगर हम इस तरीके से कमर फिटिंग करते हैं ना एक पिन की हेल्प से, तो वो पिन यानी कि प्लेट खुद ब खुद एक दो बन जाती हैं और बहुत अच्छा लगता है देखने में। अभी हम यहाँ पे फ्री पल्ला करने वाले हैं। तो फ्री पल्ले के लिए आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से किया है। मैंने ज़्यादा साड़ी को इस तरीके से ऊपर तक को खींचा नहीं है। अगर हम साड़ी को ज़्यादा खींचेंगे तो इसकी जो प्लेटेड है, क्रश वाला कपड़ा है ना, इसके जो क्रश हैं वो दिखेंगे नहीं, ठीक है। सो आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से यहाँ पे इस पर पिन लगा ली है और हो गया है परफेक्ट कंप्लीट साड़ी लुक। एक चीज़ और करेंगे हम, वैसे क्या करते हैं, साड़ी को इसी तरीके से इकट्ठा कर लेते हैं फ्री पल्लू में, बट नहीं, हमें दो तीन प्लेट बना लेनी है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ पे दो तीन प्लेट बना ली हैं और इस तरीके से मैं साड़ी को इकट्ठा कर ले रही हूँ। दो तीन प्लेट बना के इस तरीके से हमें हाथ पे रख लेना है। अगर आप चाहें तो, तो कमर में एक पिन भी लगा सकते हैं या ब्लाउज़ में या फिर पेटीकोट में, जिससे ना आपका एक हाथ जो है फ्री रहे। इसलिए आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा लुक आया है इसका भी। और इस तरीके से क्या होता है ना, साड़ी का कपड़ा हमें अजीब सा नहीं दिखता है, पूरा सा पूरा सा, और एकदम से बहुत अच्छा लुक आता है। सो आप देख रहे होंगे बहुत अच्छा सा लुक आया है। एंड कमेंट में बताना कैसी लग रही हूँ मैं। कमेंट करना, बहुत सारे कमेंट करके जाना कि साड़ी का कपड़ा बहुत अच्छा था मुझे, इस, इसलिए मैंने काफ़ी टाइम पहले इसको ना ऑनलाइन ही मंगाया था, बट इस साड़ी को मैंने ज़्यादा अभी वेयर नहीं किया है, एक, एक दो बार ही मैं इसको पहना है। सो अभी मैंने सोचा आपको इस वाली साड़ी के बारे में भी बता ही देती हूँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इस टाइम ट्रेंड में है। और बताना कैसी लग रही हूँ मैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। Tata bye bye.